गुड मॉर्निंग, सुबह के नौ बज के पैंतीस मिनट हो रहे हैं इस वक्त और आज हम फिर से आप लोगों को अपना घर की टूर कराने वाले हैं। इससे पहले हम अपने घर की वीडियो डाले हुए थे, लेकिन काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि भाई अपना घर दिखाओ, अपने घर के ब्लॉग वीडियो बनाओ कह के। तो हमने ऑलरेडी एक वीडियो डाल रखे हैं, लेकिन क्या है कि हमारे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो कि बेल आइकन जो घंटा होता है नोटिफिकेशन का, उसको फुल ऑन नहीं किए हैं, जिसकी वजह से आप लोगों तक वीडियो जो है नहीं पहुंच पाता है। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को फुल दबा लीजिएगा, आप एक बार चेक करिए, ठीक है। और फिर भी से आज हम आप लोगों को फिर से अपना घर दिखाने वाले हैं। यहाँ पे काफ़ी बड़ा घर था हम लोग का, लेकिन आ, क्या होता है कि मेरे पापा लोग तीन भाई थे और तीनों भाई जब ज़मीन जायदाद सब बंटवारा होता है तो यहाँ तक कि हम लोग के गांव सब में ये जो खप्पर है ये भी बंटवारा होता है, ठीक है। इधर था चाचा लोग का, तो चाचा लोग अपना उठा के ले गए, और इधर था बड़े पापा लोग का, तो इधर भी उठा के ले गए, तो इधर बच गया हम लोग का। तो ये हम लोग का इधर पुराना वाला घर, इधर धीरे धीरे करके हम अपना सजा रहे हैं, ठीक है। तो आइए आप लोगों को हम लोग के घर की रूम टूर कराते हैं। ये है बरामदा और इधर हम लोग का किचन रूम है और इस साइड पे हम लोग का वो जो रूम दिख रहा वो मेरा रूम है। तो शुरुआती करते हैं पहले किचन रूम से, हम लोग के किचन रूम में कैसे कैसे हैं, ठीक है। तो welcome आप सभी का। और अभी हम लोग के घर में कोई नहीं है क्योंकि घर वाले मेरे को कोई सपोर्ट ही नहीं करता कि यूट्यूब में काम करूं मैं कह के, कोई सपोर्ट नहीं करता, ठीक है। तो ये है हम लोग का किचन रूम, ये रहा, ठीक है। इधर नीचे में बर्तन वगैरह हैं, इधर हम लोग का एक गैस सिलेंडर, इधर चूल्हा, गैस चूल्हा, और इधर कुछ डिब्बे में दाल वगैरह है। ये रहा, ये राहड़ दाल है, ठीक है। सरसों का तेल, कभी चिकन उकन बनाना होता है तो सरसों से तेल से, ठीक है। ये चीनी और इधर ये देसी हल्दी, ठीक है, वो प्योर, कोई केमिकल वाला नहीं है। और इधर कुछ बड़ी वगैरह हैं, ऐसे करके ये किचन रूम है। और जब अचानक घर में जैसे कोई मेहमान सब आ जाते हैं, सुबह का नाश्ता जल्दी बनाना हो जाता है तो हम गैस यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। और जब इजी बनाना होता है, आराम से बनाना होता है, तो हमारे पास दो चूल्हे हैं जो कि लकड़ी से खाना बनाया जाता है। तो अभी चलो चलते हैं हम लोग का स्टोर रूम, जो कि हम धान चावल वगैरह रखा करते हैं। तो इधर है ये वाली सेकेंड रूम, ठीक है। हालांकि इस रूम में कभी हम घुसते नहीं हैं, कभी कभार जब ज़रूरत हो जाती है किसी सामान की तो घुस जाते हैं।
तो ये रहा हम लोग का स्टोर रूम, ठीक है, पूरा कबाड़ी कबाड़ी जैसा रूम है। और ये देख सकते हैं ये धान अनाज रखे हुए हैं इस बोरी में, और ये एक बोरी में, और इधर एक बोरी में। किसान क्या करता है कि मतलब साल भर अपने साल भर की खाने पीने के लिए वो ऐसी स्टोर किए रहता है ताकि साल भर कोई भी परिस्थिति आती है तो हम घर में आसानी से खा सकते हैं करके। तो ये रहा एक, और यहाँ भी था एक, इसको हमने खा के ख़त्म कर दिया। और सेकंड में ये बचा है, ये इसको चालू किए हैं, ये ख़त्म होगा, फिर ये या तो इसको स्टार्ट करेंगे। को अभी बंद करते हैं। और यहाँ पे हम लोग का टीवी वगैरह है, यहीं पे शाम को मनोरंजन कुछ न्यूज़ वगैरह देखा करते हैं यहाँ पे। और एक रूम ये है अंधेर नगरी जैसे, तो इसको भी खोल के दिखा देते हैं क्या क्या है, ठीक है। ये रहा अंधेर नगरी। तो ये अंधेरा इसलिए है क्योंकि इसमें हमने बल्ब वगैरह फिट नहीं किए हैं। इधर यहीं से दिखा देते हैं थोड़ा सा। उधर हमने कुछ रैक जैसे बनाए हैं, इधर माँ की पेटी वगैरह है, इधर अलमारी वगैरह है, और इधर कुछ बोरी वगैरह में चावल हैं। ये पापा का जब कर्मा सब होता है हमारे गांव सब में, तो ये मांदर। ये है अपना रूम, और अपना रूम में आप सबका स्वागत है। आइए, welcome to my homes house, ठीक है। पिछला वीडियो तो हमने घर का बनाया था, उस टाइम ये जो पर्स देख रहे हैं इसकी ढलाई हो रही थी, जिसकी वजह से हम आप लोगों को नहीं दिखा पाए। तो पहले ये यहाँ एक बड़ा सा अलमारी है और ये बड़ी सी पेटी, और ये हैं मेरे पापा, ठीक है, जब यंग थे उस टाइम का फ़ोटो है ये। और इधर हमने ये रूम जो बनाए उस टाइम का ये फ़ोटो लगाया हुआ है, क्योंकि आ, उस टाइम यही फ़ोटो सब चलता था उस टाइम, क्योंकि उस टाइम उतना मोबाइल सोबाइल आया नहीं था। उस टाइम का फ़ोटो ठोका हुआ है, आज से भी ऐसी है। और ये हमारे कपड़े लत्ते पुराने वगैरह ये हैं, जब कभी हमको घर में यूज करना होता है तो यही सब कपड़े पहनते हैं। बाकी जब कहीं जाना आना होता है तो अलमारी में उसको स्टोर। और ये हमारा बेड, ठीक है, तो यहीं पे हम सोते हैं। और अभी बरसात का टाइम है तो कपड़ा वगैरह नहीं सूखते हैं, तो हमने अभी इधर पंखा चालू कर दिया है ताकि इधर कपड़े जो हैं सूख जाएं। ये छोटी सी कूलर है, और इधर कुछ ऐसी रेक जैसे बनाए हैं, एक प्लाई को स्टोर कर दिए हैं ऐसे, एक प्लाई को ऐसी डाल दिए हैं, उसमें कुछ कुछ सामान रहते हैं। और हमारे भाई लोग काफ़ी लोग कमेंट करके पूछ रहे थे कि भाई आपकी शादी हो गई है कि नहीं। तो भाई हमारा शादी हो गई है, आपका भाई बुढ़ा हो गया है यार, <laughs> ठीक है। तो मैं आप लोगों को इसलिए नहीं बताता था कि हमको अपने घर में जो है कोई सपोर्ट ही नहीं करता, जिसकी वजह से मैं आप लोगों तक ये बातें जो छुपा के रखी थी, ठीक है। तो मैं शादीशुदा हूँ, ठीक है। तो धीरे धीरे आप लोग सपोर्ट करते रहिए हमेशा, तो धीरे धीरे करके हम आप हमारे फैमिली को भी आप लोग के बीच लाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को करेंगे ही पे एंड। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक करें। पे जो भी नए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन है उसको भी दबाइएगा, तब जाके हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन जाएगा। तो मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।